मौखिक व लिखित सन्वात कौशल का विकास अब हम जानेंगे कि आप मौखिक व लिखित सन्वात कौशल का विकास कैसे करें। सहायक इलेक्ट्रीशन के रूप में आपका बहतरीन मौखिक व लिखित सन्वात कौशल प्राप्ट करना आफश्यक है। आपकी नौकरी भाग के रूप में आप अपने सुपर्वाइजर दुआरा निर्धारित निर्देशों का पालन करें और टीम के साथ मिलकर प्रभावशाली तरीके से काम करें सनवाद भी नियत कार्य को पूर्ण करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जब आपको कार्य पूर्ण करने में मदद की जरूरत पड़ेगी तो अपने अधीन सत सहकर्मी ववरिष्ट करमचारियों से भी बात करनी होगी इसलिए कारे के दौरान अपने सहकर्मी व वरिष्ट कर्मचारियों से अच्छा तालमेल विक्सित करना आवशक है मौकित सनवाद विक्सित करने के लिए जरूरी है कि आप ऐसी भाशा बोलें जिसे कारिस्थल के अधिकांश लोग समझ सकें अपने वरिष्ट अधिकारियों से इज़त के साथ बोले अपने अधीनसथ व अन्य कामगारों के साथ विनमरता से बात करें सहकर्मिょं से चर्चा करें कि कारे को निर्धारित समय व सही ढंक से किस तरह पूरा किया जा सकता है यदी सह कर्मी अपने अच्छे या बोरे अनुभव बताता है तो उसे ध्यान लगा कर सुने अधीन सत कर्मचारी को निर्देश देते समय आप सुनिश्चित रूप से मदूर लहजे में बोलें अपने स्वर से कभी भी प्रभाव दिखाने का संकेत ना दें व यह सुनिश्चित करने की कोशिश करें कि आपके सनवात के तरीके से अपने आसपास के लोगों को तकलीफ ना हो सहायक एलेक्ट्रीशिन के रूप में आपको मूलभूत लिखेत कौशलता प्राप्त करनी भी आवश्यक है लिखने से समबंदित कारियों में अकसर सुपुर्द कार्य वा नियुक्त कार्य की सूची बनाना असुरक्षित स्ति वा सुरक्षा सुझावों के लिए सुरक्षा प्रारूप भरना अन्य कोई भी फॉर्म भरना शामिल होता है अपने वरिष्ट अधिकारी को कुछ लिखते समय यह सुनिश्चित कर ले कि आपका लेग स्पैश्ट वसू पाठ्थे हो प्रयुक्त भाशा असानी से समझने योग यहो व दुरगटना या आपात कालीन परस्थतियों में आप लिखित प्रारूप में जानकारी दें